यह कहानी एक छोटे से गांव में हुई, जहां के लोग सब एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहते थे। वहां का आकाश हमेशा ही गर्म और तप्त रहता था और लोग बारिश की बरसात का इंतजार करते रहते थे। बिना बारिश के वे खेतों में कुछ भी नहीं उगा सकते थे और गांव की स्थिति दिन पर दिन बिगड़ रही थी। एक दिन एक छोटी सी लड़की नामक आन्या अपने दादी के साथ छत पर बैठी थी। वह नीचे देखती रही और अचानक उसने आसमान की ओर देखा। वह देख पाई कि आसमान में एक अजीब सी ध्वनि बज रही थी। वह ध्वनि की ओर बढ़ी और जल्द ही पता चला कि यह आसमान की ओर से आ रही थी। आन्या ने अपने दादी को इसके बारे में बताया और उन्होंने गांव के लोगों को भी इस बारे में सूचित किया। लोग समझ गए कि आसमान अब बारिश की खबर दे रहा था। बस वही रात आसमान ने अपनी ठंडी आवाज से गांव को छू लिया। बारिश आई और वायुमंडल में बदले की मिठास का एहसास हुआ। बारिश के बाद गांव के खेत फिर से हरा भरा हो गए और लोगों की हर दिन की जीवन शैली में सुधार हुआ। आन्या ने सिखा दिया कि छोटी बातें बड़े परिणाम ला सकती हैं और आसमान की ठंडी आवाज ने उसके गांव की सितारों में एक नई रोशनी की शुरुआत की। यह कहानी एक छोटे से।